नमस्कार, sansar kranti की टीम इसमें जींद में मौजूद है और जैसा कि दर्शकों के साथ कमिटमेंट करके चलते हैं कि हर बार किसी न किसी खास कार्यक्रम में और खास शख्सियत से मुलाकात कराते रहेंगे। तो आज इसी कड़ी में हम बात करते हैं महात्मा गांधी शिक्षा एवं समाज विकास संगठन के फाउंडर अध्यक्ष है राजकुमार भोला जी। राजकुमार भोला जी, सबसे पहले तो स्वागत आपका sansar kranti खास कार्यक्रम में।
मैं sansar kranti की पूरी टीम को बधाई देता हूँ। वो बड़ा अच्छा समाज को आगे बढ़ाने के लिए, समाज के युवाओं को सही दिशा लगाने के लिए तो ये जो चैनल है बड़ा अच्छा कार्य कर रहा है।
जी सर। जी। जी। बिल्कुल।
मैं पूरी sansar kranti टीम को इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ और उनके उज्जवल भविष्य के लिए मंगल कामनाएं भी देता हूँ।
जी सर, अभी आपके संगठन की ही यदि हम बात करते हैं तो सबसे पहले तो जानना चाहूँगा कि आपके संगठन का मुख्य उद्देश्य क्या है समाज के लिए?
हमारा संगठन का यही उद्देश्य है कि समाज में जितनी भी कुरीतियाँ हैं, जो सामाजिक कुरीतियाँ कही जाती हैं, चाहे वो दहेज प्रथा है, कन्या भ्रूण हत्या है, बाल विवाह है, या अन्य जो लड़कियों के साथ आजकल जो है छेड़खानी घटनाएं बढ़ रही हैं, और शिक्षा से जो वंचित समाज है उनको शिक्षित करना है, देश की राष्ट्रीय एकता अखंडता को मजबूत करना है, इन सब विषयों को लेकर जो है महात्मा गांधी शिक्षा एवं समाज विकास संगठन निरंतर प्रयास कर रहा है और करता रहेगा।
जी। हम्म। जी। जी। कब से स्टार्ट किया सर आपने, आपकी जो संगठन है कब से कार्य कर रहा है समाज के लिए?
हम हम दो हज़ार नौ से बिल्कुल ज़मीनी स्तर पर कार्य कर चुके हैं और कर रहे हैं।
जी।
अब तक हमने लगभग दो सौ पचहत्तर जो है कन्या कुआ पूजन किए हैं बेटियों के जन्म पर।
हम्म।
जहां एक तरफ जब हमने ये शुरुआत की थी, जब बेटियों के लिए समाज के लोगों में इतना अच्छा महत्व नहीं दिया जाता था, उनके जन्म पर इतनी खुशियां नहीं मनाई जाती जितनी आज हमारे प्रयासों से, अन्य और संस्थाओं के प्रयासों से मनाई जाती है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
हमारी सर्वप्रथम संस्था है जिन्होंने जो मुखबिरी योजना जो सरकार की पहले जो है भ्रूण हत्या की जांच करने या करवाने वालों के बारे में जानकारी देने के लिए बीस हज़ार की थी और हमारी संस्था ने एक लाख की की।
हम्म। हम्म, हम्म।
उसके बाद काफ़ी बदलाव इसमें आए। आज सरकार भी उस इनाम को एक लाख कर रही है और काफ़ी मुखबिर सामने आए। अब डॉक्टर्स और स्वास्थ्य विभाग की टीमें लगातार जो है इस मुहिम में रहती हैं और निरंतर जो है इस तरह की छापेमारी करती रहती है और बहुत से जो इस असामाजिक कृत्य में जुड़े हुए लोग मिले भी हैं और पकड़े भी गए हैं, उनके खिलाफ एक्शन भी हुआ है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
हाँ, तो सरकार अच्छा बेहतरीन काम कर रही है इस विषय।
बिल्कुल। भोला जी, आगामी आपके संगठन की तरफ से, आपकी जो संस्था है इसकी तरफ से क्या योजनाएं रहेंगी युवा निर्माण को लेकर के भी, सामाजिक विकास कार्यों में भी किस तरह की योजनाएं रहेंगी?
अब हमारा उद्देश्य जो समाज का युवा जो है पथभ्रष्ट हो गया है उसको सही दिशा पर लाने के लिए हम गांव-गांव में काउंसलिंग करेंगे, उन युवाओं के साथ बैठ के करेंगे, उनकी समस्याएं सुनेंगे और उनकी समस्याओं का कारण गांव में युवा किस किस तरह की जो है समस्याएं महसूस कर रहे हैं।
जी। जी। हम्म।
युवा में एक बहुत एनर्जी होती है, ऊर्जावान साथी होते हैं, लेकिन उनको सही दिशा नहीं मिल पाती।
जी। हम्म।
वो एनर्जी फिर वो दूसरी दिशा में, गलत दिशा में चली जाती है।
जी।
तो हमारा उद्देश्य यही रहेगा, युवाओं की जो एनर्जी हम सही दिशा में लगाएं, समाज विकास में लगाएं, समाज उत्थान में लगाएं, न कि वो युवा कहीं नशे में, कहीं धूम्रपान में या अन्य जो जो टाइम खराब करने के, समय बर्बाद करने की जो चीज़ें हैं वहाँ वो समय खराब करें।
जी।
अब हम सही जगह पर उन बच्चों को मोटिवेट करेंगे और गांव-गांव में जाकर उनके संगठन खोलेंगे और गांव में जैसे स्वच्छता की बात कर लें, खेलों की बात कर लें, शिक्षा की बात कर लें, हर तरह के हम कार्यों पर काम करेंगे। अब जैसे पेड़ पौधे हैं लगातार हम जो हैं काट देते हैं, काटने में पाँच मिनट लगती है, लेकिन एक पौधा हम जब लगाते हैं वो जब वृक्ष का रूप लेता है तो बीस से पच्चीस साल लग जाते हैं।
बिल्कुल। जी। हम्म। जी जी।
तो इन चीज़ों पर हम पूरा ध्यान रखेंगे क्योंकि बच्चा भी जो है आजकल पर्यावरण के लिए भी काम करें।
कहाँ कहाँ फैला हुआ है आपके संगठन का, किन किन जिलों में हरियाणा की यदि हम बात करते हैं?
हमारा जो कार्य क्षेत्र है हरियाणा के सभी समस्त हरियाणा में है और जहाँ जहाँ पर भी हमें <clears throat> मौका मिलता है हम वहीं पर कार्य करते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
इसके अलावा मैं अखिल भारतीय वैष्णव बैरागी परिषद का भी जो प्रदेश का अध्यक्ष हूँ।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
उस नाते भी हम जो है समाज में फैली हुई जो भी कुरीतियाँ होती हैं उनको दूर करने के लिए हम निरंतर प्रयास कर रहे हैं और राष्ट्रीय स्तर पर भी इस तरह के मुद्दे उठाते हैं।
हम्म हम्म।
जब भी हमारी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होती है तो हम मिस्टर हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री आर के वैष्णव जी उनके सामने इन चीज़ों को हम उठाते हैं और वो हमें पूरा भरोसा दिखाते हैं, भाई हरियाणा ही नहीं हम राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और अन्य जो हमारे बड़े बड़े राज्य हैं उन सब में जो है समाज में जितनी भी कुरीतियाँ हैं वो उनको हम दूर करेंगे।
हम्म। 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 बिल्कुल।
हाँ, ताकि अब जैसे बाल विवाह के लिए थे, हमने एक हमारे समाज की एक वेबसाइट बनाई है A V P dot com के नाम से।
हम्म। जी।
उस पर हमारे समाज के सभी बच्चे जो अठारह साल से लड़कियां ऊपर हैं और इक्कीस साल से लड़के जो ऊपर हैं उस पर रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं।
हम्म। जी।
जो पढ़े लिखे हैं उनका भी वहाँ जो हाँ वहाँ परिचय सम्मेलनों के माध्यम से उनकी जानकारियाँ उपलब्ध हैं और ये बाल विवाह को हमने पूर्ण तरह से रोक दिया। इसी प्रकार के उसमें दहेज का भी लेन देन पर पूरी पाबंदी है।
जी।
तो पूरा समाज मिलजुल कर हम काम कर रहे हैं, समाज के साथ एक साथ लेकर हम उसको चल रहे हैं।
सर अभी एक नया मुद्दा है, आपने पता है हरियाणा में जो गैंगरेप और जो बलात्कार, जो ऐसी दिन प्रतिदिन हर दिन कोई ना कोई ऐसी न्यूज आती है कि व्यक्ति को झकझोर दे देती है।
हम्म। हम्म। हम्म, बिल्कुल।
तो ऐसे में क्या प्रयास रहेगा उन युवाओं को सुधारने का, जो युवा निर्माण करना चाहिए युवाओं को लेकर के?
ये कहीं ना कहीं देखो गलत संगत का ही नतीजा है।
जी।
बच्चे गलत जगह बैठते हैं और उसका जो है गलत प्रभाव बच्चों के ऊपर पड़ता है।
हम्म। जी।
खासकर जो है नशा बच्चों को इस तरफ लेके जा रहा है, वो नशे में जो नहीं समझते हुए ये अच्छा कर रहे हैं बुरा कर रहे हैं।
जी।
और हमें इसके लिए जो है बहुत जो समाज के बुद्धिजीवी वर्ग है सभी को प्रयास करना चाहिए और उन युवाओं से निरंतर बातचीत, खासकर पेरेंट्स का भी इसमें मैं कहूँगा माता पिता का एक अहम रोल है, जो कि आज उन्होंने ना मोबाइल की वजह से वो ये मोबाइल बना था जुड़ाव का साधन, लेकिन इसने कहीं ना कहीं पूरे परिवार को अलग कर दिया, तोड़ने का काम किया, अच्छा नहीं किया, उन्होंने एक दूसरे से अलग कर दिया।
जी। जी। हम्म हम्म। तोड़ने अच्छा।
हम जो समय हम बच्चों से हमारे बातचीत करने का है वो समय हम आपस में मोबाइल पे जो है ख़राब कर रहे हैं।
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो इस पर भी जो है एक पॉजिटिव रूप में जो है ना इसका इस्तेमाल मोबाइल का हो और पेरेंट्स को भी चाहिए कि वो अपने बच्चों से बातचीत करें। और पहले यदि हम पहले की बात करें तो सारे युवा अपने बुजुर्गों के पास बैठते थे।
हम्म हम्म।
आज बुजुर्ग अकेला हो गया, बुजुर्ग के पास कोई बैठता ही नहीं। नहीं बुजुर्ग के पास बैठने के लिए नंबर लगा करते, मैं जाऊँगा दादाजी के पास, लेकिन आज वो चीज़ स्थितियाँ नहीं है।
बिल्कुल।
तो ये ये जो चीज़ें हैं हमने दोबारा से सभी के प्रयासों, सामूहिक प्रयास ये चीज़ें हमने इम्प्लीमेंट में लानी होंगी।
बिल्कुल। सर क्या संदेश देना चाहेंगे संगठन के माध्यम से राष्ट्र को, क्या संदेश देना चाहेंगे सर?
मैं तो प्रत्येक आपके sansar kranti की जो चैनल की तरफ से सभी युवाओं को, मेरे देश और प्रदेश के नागरिकों को यही कहना चाहूँगा कि वो राष्ट्र हित में कार्य करें, राष्ट्र को जोड़ने का कार्य करें, राष्ट्र निर्माण का कार्य करें और देश की एकता और अखंडता को मजबूत करने के लिए कार्य करें, न कि देश को तोड़ने के लिए।
जी।
बहुत से लोग ऐसे सामाजिक तत्व ऐसे हैं, देश को जात पात के नाम पे, धर्म के नाम पर बांटने का प्रयास कर रहे हैं, तो उनकी कोई धर्म जाति नहीं होती।
जी। हम्म, हम्म, बिल्कुल। जी।
ऐसे लोगों को मुंह तोड़ जवाब दें, इन लोगों को सबक सिखाएं, इन लोगों से दूर रहें और इन लोगों को इनकी मंशा ऐसी लगे तो उनका तुरंत प्रभाव से शासन प्रशासन को इसकी जानकारी दें ताकि इनका समय रहते इलाज हो उसके और हमारे देश में अमन और चैन की स्थापना हो उसके और देश का युवा खुशहाल हो उसके।
जी। जी।
और देश में तो युवाओं को ये भी कहूँगा कि वो अभी भारत की सरकार की तरफ से माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में स्किल डेवलपमेंट के कौशल विकास के बहुत से कोर्सेज जो चले हुए हैं, उनमें वो ट्रेनिंग लेकर अपने स्वरोजगार की तरफ जाए।
जी। जी, जी।
ये नहीं होता कि हर एक युवा को रोजगार मिलेगा, लेकिन प्राइवेट क्षेत्र में भी बहुत से रोजगार के साधन हैं, वे लोग जो है इस तरह के प्रयास कर सकते हैं।
जी। जी।
मैं उनको भी ये आश्वासन करूंगा और उनका इसके लिए आह्वान करूंगा सारे युवा जो है स्किल डेवलपमेंट योजना से जुड़ें और वो आगे बढ़ने का प्रयास करें।
बिल्कुल। तो ये थे हमारे साथ महात्मा गांधी शिक्षा एवं विकास संगठन के फाउंडर अध्यक्ष राजकुमार भोला जी, जिन्होंने युवाओं के लिए एक अच्छी, जी हाँ, ये हम विचारों की बात करते हैं, अच्छी विचारधारा दी है और प्रधानमंत्री जो योजना है उसके बारे में भी अवगत कराया है। तो अधिक जानकारी के लिए sansar kranti के साथ जुड़े रहिए। तब तक के लिए sansar kranti के लिए जींद से मैं अजय भारद्वाज।